नमस्कार साथियों, तो आज है 17 सितंबर 2024। बाजार में आज फिर से हमें एक साइडवेज मूवमेंट देखने को मिला, जहां पे निफ्टी 50 पहली बार 25,400 के ऊपर आके सस्टेन करते हुए क्लोजिंग दिया 25,418 पॉइंट पे, लगभग 0.14% तेजी के साथ। और इस बारे में कल रात में हम लोग काफ़ी चर्चा किए थे 10:30 वाली वीडियो में, दो तीन इंपॉर्टेंट क्रूशियल लेवल्स की बात मेंशन किया था। पहले मैं आपको एक बार लिख के बताता हूँ। ऊपर की तरफ रेजिस्टेंस जो हम लोग चर्चा किए थे पच्चीस हज़ार साढ़े चार सौ के आसपास, नीचे की तरफ दो सपोर्ट लेवल हम लोग, अ, वहाँ पे एनालिसिस के थ्रू देखे थे। सबसे पहला तो देखिए पच्चीस हज़ार साढ़े तीन सौ, दूसरा जो सपोर्ट लेवल था पच्चीस हज़ार दो सौ पचास, है ना। तो आज हम देखा कि देखिए निफ्टी 50 की ओपनिंग कहाँ पे दिया था, पच्चीस हज़ार चार सौ प्लस पे, जो कल फर्स्ट कंडीशन था उसके अकॉर्डिंग ही देखने को मिला। हाई कहाँ पे टच किया, मतलब रेजिस्टेंस पच्चीस हज़ार साढ़े चार सौ पे, नीचे लो कहाँ पे टच किया पच्चीस हज़ार साढ़े तीन सौ पे, ठीक है। तो इस तरह से एनालिसिस करना चाहिए, जो कि अक्सर मैं आपको सिखाता हूँ रात पे, ठीक है। तो आप सभी को एक छोटा सा बस रिक्वेस्ट करूंगा, आज रात की जो साढ़े दस की वीडियो आएगा मिस मत करना, बिकॉज आज रात से ही एक्चुअली एफएमसी की मीटिंग शुरुआत होगा। कल बाजार किस तरह मूव करेगा, मार्केट प्रेडिक्शन वाला पार्ट, पूरे दिन की लेटेस्ट अपडेट उसी वीडियो में कवर करेंगे, ठीक है। लगभग वही 10:40 के भीतर ही आपको वीडियो मिल जाएगा इसी चैनल के ऊपर। आज दोस्तों बैंक निफ्टी के अंदर थोड़ा सा फ्लैट क्लोजिंग जरूर हुआ, बट बैंक निफ्टी की क्लोजिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसीलिए भी था बिकॉज बैंक निफ्टी में आज कोई बहुत बड़ा डिक्लाइन यानी नीचे की तरफ मतलब लोअर साइड में मूवमेंट देखने को नहीं मिला। ध्यान से देखिए, आज लो टच किया बावन हज़ार के ऊपर ही सपोर्ट मिल गया, ऊपर की तरफ हाई टच किया लगभग बावन हज़ार दो सौ चौरासी पॉइंट पे, मतलब आज निफ्टी 50 की तरह बैंक निफ्टी भी एकदम साइडवेज मूवमेंट दिया, मतलब कोई बहुत बड़ा हलचल बैंक्स में आज देखने को नहीं मिला। अच्छा, सेक्टर वाइज बात करें उसको छोड़ के एफएमसी सेक्टर थोड़ा सा पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया, कोई बहुत बड़ा तेजी तो नहीं था, 0.14% पॉजिटिव में। आईटी सेक्टर में भी कोई बहुत बड़ा रैली नहीं था, सिर्फ वही 0.14% पॉजिटिव में। देखिए आज की डेट में सब कुछ यहाँ पे डिपेंड कर रहा है एफओएमसी मीटिंग के थ्रू, ठीक है। तो जिसके चलते हमने देखा कि मार्केट भी अभी थोड़ा सा थोड़ा सा कहीं ना कहीं साइडवेज जाने की कोशिश करे, अपने आप को मेंटेन करने की कोशिश करे एक सडन लेवल को, ना कोई बहुत तेज़ी ना कोई बहुत गिरावट, क्योंकि मार्केट भी काफ़ी कंफ्यूज्ड है कि क्या होगा एफओएमसी मीटिंग को लेके, ठीक है। अच्छा, ऑटो सेक्टर में आज compare to FMCG and IT ठीक ठाक मूवमेंट था, 0.26% पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया। फार्मा सेक्टर में थोड़ा सा डिक्लाइन देखने को मिला, स्मॉल कैप मिड कैप में तो आज काफ़ी बुरी तरह गिरावट हुआ। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर थोड़ा सा नीचे आके क्लोजिंग दिया। हेल्थ केयर इंडेक्स की बात करें, अच्छा ऑयल एंड गैस सेक्टर भी थोड़ा बहुत पॉजिटिव में क्लोजिंग दिया। पीएससी सेक्टर मतलब पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस में भी थोड़ा सा हमें डिक्लाइनिंग देखने को मिला, तो हो सकता है कि जिसके चलते आपकी पोर्टफोलियो भी आज मार्केट के अकॉर्डिंग मूवमेंट नहीं दिया और काफ़ी नीचे आके क्लोजिंग दिया। मेनली देखिए आज गिरावट कहाँ पे हुआ मैं आपको बताता हूँ। पीएसयू सेक्टर में ना खास करके DEFENCE में गिरावट हुआ और पावर सेक्टर की बहुत सारे शेयर में गिरावट हुआ। R E C, P F C, ये सारे शेयर। DEFENCE में तो एच एल, मझगांव डॉक काफ़ी गिरा है आज के डेट में, बहुत दिन, और बेल भी गिरा है काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। अच्छा, अब चलिए सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उसके ऊपर लेके चलता हूँ। जी हाँ, US Fed meeting begin today, आज से दोस्तों शुरुआत होने जा रहा है। मतलब यूएस की जो, अ, टाइम है उसके अकॉर्डिंग आज रात से शुरू होगा और भारत की टाइमिंग के अकॉर्डिंग मतलब आज रात में आप अपडेट दे दूंगा, ठीक है। Does the stock market need 25 और 50? तो अब देखिए, अब एनालिस्ट द्वारा अलग-अलग स्टेटमेंट आ रहा है। किसी का मानना यह है कि 25 बीपीएस रेट कट होगा, किसी का मानना यह है कि 50 बीपीएस तक रेट कट होगा, क्योंकि 2022 में हमने देखा था लगातार एकदम, अ, पचहत्तर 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 करके चार बार रेट हाइक किया था। तो इस बार रेट कट होगा तो एक अच्छा रेट कट आपको दिखाई दे सकता है, बिकॉज इकोनॉमिकल डेटा भी काफ़ी हद तक कंट्रोल में आ चुका है, ठीक है। जिसके चलते एक्चुअली लास्ट नाइट भी हमने देखा था यूएस मार्केट में मूवमेंट काफ़ी अच्छा हुआ था, जहाँ पे डाउ जोन्स क्लोजिंग दिया था 0.55% पॉजिटिव में, नैस्डैक में आधा परसेंट के आसपास नेगेटिव में क्लोजिंग हुआ। वहाँ पे भी एक्चुअली काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल है मार्केट। पर आज सुबह सुबह एक्चुअली देखिए, मैं आपको इसलिए कहता हूँ कि देखिए भारतीय बाजार ओपन होने के पहले ना डाउ जोन्स की फ्यूचर, नैस्डैक की फ्यूचर ओपन हो जाते हैं, उसके बाद एक बार ट्रैक कर लेना। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक अच्छा, अ, पॉजिटिव में चल रहा है अभी डाउ जोन्स की फ्यूचर 0.18% ऊपर, और नैस्डैक की पोजीशन और भी अच्छा है। मैं आपको एक बार रिफ्रेश करके दिखाता हूँ लेटेस्ट अपडेट, ये देखिए 0.45% ऊपर चल रहा है। तो आशा रखता हूँ कि देखिए आज रात में यूएस मार्केट एक ठीक ठाक स्ट्रॉन्ग पोजीशन को होल्ड करते हुए अगर क्लोजिंग दे दिया, कल हमारे प्यारे निफ्टी फिफ्टी 25,500 को भी ब्रेक कर सकता है, ठीक है। तो ये सारे जानकारी, सारे अपडेट मैं आपको आज रात की साढ़े दस के वीडियो में दे दूंगा, आप देखना मत भूलिएगा, ठीक है। उसके पहले भी ऑब्वियसली बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर वीडियो आएगा, तो चैनल के साथ जुड़े जरूर रहना। अच्छा, एक इंडिविजुअल शेयर एक्चुअली मैं कल रात के, अ, साढ़े नौ की वीडियो में थोड़ा सा गलत इन्फॉर्मेशन दे दिया था। एक्चुअली ये जो सारे वेबसाइट होता है ना, स्किनर वगैरह, अ, और भी बहुत सारे, अ, वेबसाइट है, इसमें एक्चुअली कल एडजस्टमेंट नहीं हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखा था कल रात में जो शो किया था मार्केट कैपिटलाइजेशन, वो लगभग सेवेंटी, सेवेंटी फाइव थाउजेंड करोड़ के आसपास था, ठीक है। तो एक्चुअली इसका जो एडजस्ट होने, होने के बाद, ठीक है, जो मार्केट कैपिटलाइजेशन लगभग 1.5 लाख करोड़ पे पहुंच चुका है। और पी रेशियो भी कल रात में हमने देखा था थर्टी फाइव, थर्टी सिक्स के आसपास था। तो अभी आप देख सकते हो क्योंकि आज भी Bajaj Housing finance की शेयर में 10% की अपर सर्किट लगते हुए क्लोजिंग दिया, एक सौ बिरासी रुपये हाई भी टच किया, उसी लेवल पे क्लोजिंग भी दिया और पी रेशियो भी 87.3 पे पहुंच चुका है, सुपर एक्सपेंसिव। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, आगे हम चर्चा करेंगे। 10 की फेस वैल्यू है, 15 की आर ओ सी है, सॉरी आर ओ ई है और साढ़े नौ की वही आर ओ सी है, ठीक है। अच्छा, मेन यहाँ पे जो नेगेटिव फैक्टर ये है कि देखिए इसका जो प्राइस है ना बहुत ही सस्ता है, मतलब करंट मार्केट प्राइस की मैं बात कर रहा हूँ, वैल्यूएशन नहीं, वैल्यूएशन इसका बहुत महंगा है। अगर आप देखेंगे ना कि Bajaj Housing finance को छोड़ के जो टॉप फोर या टॉप फाइव में आपको ज़्यादातर कंपनी देखिए, हुडको को देखिए, L I C housing finance को देखिए, पी एन बी को देखिए, आधार हाउसिंग फाइनेंस को देखिए, इसका पी रेशियो देखिए छब्बीस, सोलह, सात, सिंगल डिजिट में, ठीक है, बाईस के आसपास। और वहीं अगर हम बात करें Bajaj housing finance eighty seven के पी रेशियो में ट्रेड करें। अब देखिए ये बात भी सही है कि देखिए ज़्यादातर कंपनी जो है ना सरकारी कंपनी है। अब ये बात भी सही है कि देखिए प्राइवेट सेक्टर में ग्रोथ आपको बहुत फास्ट देखने को मिलता है, ठीक है, बट स्टिल वैल्यूएशन मायने रखता है। ऐसा मुझे लगता है कि इमीडिएटली कोई डिसीजन लेने की ज़रूरत नहीं है। मतलब देखिए जिनके पास शेयर है उनका तो बात अलग है, जिनके पास आईपीओ में इशू मतलब आईपीओ में अलॉटमेंट मिला और आपको इशू प्राइस में शेयर है आपके पास, तो यहाँ पे उस केस में मैं कहूँगा होल्ड कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, आराम से आप लॉन्ग टर्म के लिए जा सकते हो। वैल्यूएशन आपको अच्छी वैल्यूएशन में मिल गया और आज के डेट में अच्छा प्रॉफिट में भी आप। और अगर आपको एंट्री लेना है तो I think आपको थोड़ा वेट कर जाना चाहिए। और शेयर आज काफ़ी अनस्टेबल भी है, लास्ट डे भी अपर सर्किट लगा, आज भी अपर सर्किट लगा, ठीक है, तो मेरे मेरे हिसाब से ये एक अच्छा रणनीति हो सकता है आपके लिए, ठीक है। ओके, अब चलिए थोड़ा सा एशियन पेयर्स का क्या हालचाल चल रहा है देख लेते हैं। आज जापानीज मार्केट में भी काफ़ी गिरावट हुआ, एक एक परसेंट करके गिरावट हुआ निक्कई वगैरह। अच्छा, चाइना की मार्केट में भी कमज़ोरी था, तो आज मतलब मैं कहूँगा बच गया इंडियन मार्केट में, कोई गिरावट एटलीस्ट नहीं हुआ। हो सकता है कि आपके पोर्टफोलियो में गिरावट हुआ बट मार्केट में कोई गिरावट नहीं था। अच्छा, हांगकांग की मार्केट पॉजिटिव में क्लोजिंग दी, अच्छी बात है। साउथ कोरियन मार्केट भी फ्लैट क्लोजिंग हुआ भारतीय बाजार की तरह, इंडियन मार्केट में भी फ्लैट क्लोजिंग। उसके बाद ताइवान की मार्केट में भी थोड़ा सा मूवमेंट हुआ, ऑस्ट्रेलियन मार्केट में थोड़ा सा मूवमेंट, ये खचरा एकदम आज मूवमेंट दे दिया, बढ़िया। अच्छा, न्यूजीलैंड की मार्केट में भी थोड़ा बहुत गिरावट हुआ और मलेशिया मार्केट में भी थोड़ा बहुत पॉजिटिव में, चलो ठीक है। ओवरऑल बात करें आज मार्केट कुछ कुछ जगह पे तेज़ी भी था, कुछ कुछ जगह पे गिरावट भी हुआ था। अच्छा, बात करेंगे कुछ इंडिविजुअल कंपनी की शेयर्स के बारे में, बट उसके पहले दोस्तों अगर आपको वीडियो अभी तक अच्छा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर एनकरेज करना। ओके, तो इंडिविजुअली सबसे ज़्यादा वेटेज कैरी करते हैं H D F C bank, उसके शेयर में आज थोड़ा सा कमजोरी था, ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत कमजोरी था, बट रिलायंस की शेयर की बात करें एकदम फ्लैट क्लोजिंग दिया, वही साइड वेस्ट मूवमेंट आप देख सकते हो पूरा का पूरा दिन। तो कहीं ना कहीं देखा जाए आज मार्केट में भी ना कुछ खास मतलब खास वही मज़ा नहीं आया, लॉजिकली बताइए ना आप लोग, है ना, क्योंकि सुबह से जहाँ पे देखा अंत पे भी वही पे ही था, कोई बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं हुआ पॉजिटिवली। अच्छा, आईसीआईसीआई बैंक की बात करें, यहाँ पे भी थोड़ा बहुत मूवमेंट हुआ, बट वही स्टिल कोई बहुत ज़्यादा नहीं। Infosys की शेयर फ्लैट क्लोजिंग, टीसीएस की शेयर ये भी फ्लैट क्लोजिंग, विप्रो की शेयर भी लगभग कोई फ्लैट क्लोजिंग दिया, कोई बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं था।
इवन अगर आप देखेंगे आई ऑटो सेक्टर में कुछ कुछ शेयर्स तो गिरावट भी हुआ, टाटा मोटर जैसे सुबह में तो बहुत गिर गया था, उसके बाद थोड़ा सा रिकवरी कर पाया। महिंद्रा की शेयर पॉजिटिव में क्लोजिंग, सुजुकी की शेयर थोड़ा सा नीचे क्लोजिंग दिया, ठीक है। अब उसको छोड़ के देखिए DEFENCE सेक्टर में तो लगातार गिरावट हो भी रहा है, ठीक है। DEFENCE सेक्टर में जैसे कि एच एल, अब देखिए बहुत से इन्वेस्टर्स को लग रहा है कि भाई तीन परसेंट गिरावट हो गया, क्या रीज़न हो सकता है। देखिए यहाँ पे कोई खास वजह नहीं है, ठीक है। और मैं सोच रहा हूँ कि नेक्स्ट वीडियो में ना, कल जैसे रेलवे सेक्टर को पूरा कवर किया था टेक्निकल एनालिसिस के साथ, तो आज DEFENCE सेक्टर को पूरा कवर करेंगे, खास करके बड़े DEFENCE कंपनी को देखना मत भूलिएगा। नेक्स्ट या तो सेकंड नेक्स्ट वीडियो में दे देंगे, ठीक है। आज एच एल में भी गिरावट हुआ, बेल में भी गिरावट हुआ, मझगांव डॉक में भी गिरावट हुआ। तो देखा जाए आज ओवरऑल DEFENCE सेक्टर में भी गिरावट हुआ है, ठीक है। रेलवे में तो लगातार गिरावट हो भी रहा है, कल भी आपको कहा था कि आगे भी गिरावट हो सकता है, बट देखिए जिनके पास भी शेयर है मेरे हिसाब से अभी थोड़ा सा आपको टाइटली होल्ड करना चाहिए, ठीक है। आई आर एफ सी भी गिरा है, आर बी एन एल तो एक्सपेक्टेड था कि गिरावट होगा, बिकॉज कल एक बहुत ही क्रूशियल लेवल ब्रेक किया है, जिसके चलते आर बी एन एल ढाई परसेंट गिरा। इरकॉन भी आप देख लीजिए लास्ट डे ब्रेक किया, ढाई सौ का आंकड़ा नीचे आके क्लोजिंग दिया। अच्छा, यहाँ पे अगर हम बात करें पावर सेक्टर में, पावर सेक्टर में भी देखिए इरेडा हो सकता है कोई बहुत बड़ा गिरावट नहीं दिया, बीच में थोड़ा बहुत स्पाइक भी किया था, बट स्टिल इसको छोड़ के जितने भी पावर सेक्टर की सरकारी कंपनी आर ई सी, पी एफ सी, ये सारे शेयर दो परसेंट ढाई परसेंट करके आज गिरावट में क्लोजिंग दिया, ठीक है। अच्छा, एक सेक्टर है जो कि आपको मैं लास्ट कुछ दिनों में बार बार अलर्ट किया था, देखिए K N S technology, E M S sector, E M S sector में हमने देखा आज बहुत अच्छा मूवमेंट हुआ। के एन एस टेक्नोलॉजी अपना हाई टच किया, उसी लेवल पे क्लोजिंग दिया, मोस्ट इंपॉर्टेंट। और डिक्सॉन में भी आप देखिए कोई बहुत बड़ा हो सकता है रैली नहीं था, बट फोर्टीन थाउजेंड के ऊपर पहली बार आके क्लोजिंग दिया डिक्सॉन टेक्नोलॉजी की शेयर, ठीक है। और लास्टली देखिए वी बी एल, जो अक्सर मैं कहता हूँ, अभी आपको बोल रहा हूँ, कुछ टाइम पहले ही कह रहा था कि देखिए वेट कीजिए, टाइटली होल्ड करके। बहुत लोगों को लग रहा था कि भाई वी बी एल तो रिटर्न नहीं दे रहा है, अच्छा मूव भी नहीं कर रहा है, तो आज देखिए साढ़े चार, चार परसेंट के मूवमेंट दे दिया, ऑल टाइम हाई के काफ़ी नज़दीक आके क्लोजिंग दिया। तो वही बात है मार्केट में देखिए पेशेंस आपको रखना चाहिए, पेशेंस रखना पड़ेगा, ठीक है। तो पेशेंस तो है तो यहाँ पे लॉन्ग टर्म में डेफिनेटली आप फ़ायदे में रहेंगे। बाकी दोस्तों कोई शेयर्स या कोई टॉपिक के ऊपर आपको जानना है, पूछना है, मेरे से कमेंट करके पूछिए, कमेंट के थ्रू। फिलहाल इस वीडियो को वाइंड अप करता हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।